एवरीवन केमोनाचो। तो सबसे पहले James Cameron जी को दंडवत प्रणाम। और अब स्टार्ट कर ही देते हैं, क्योंकि ना तो इसके ट्रेलर के बारे में और ना तो इस फिल्म के बारे में मेरे से खराब बातें होंगी, क्योंकि इसका कास्ट एंड क्रू खास है, इसका डायरेक्टर खास है, ये मूवी खास है। अवतार वन की एंडिंग में हमने देखा कि जेक सुली नावी के साथ मिलकर इंसानों को युद्ध में हराता है और पेंडोरा ग्रह पे ही रुक जाता है। नावी जाति माँ एवा की मदद से, जो कि पेंडोरा ग्रह और नावी के जीवन और देवताओं की मार्गदर्शन शक्ति है, उनके पवित्र स्थान पर जेक सुली की आत्मा को परमानेंटली उसके नावी बॉडी में ट्रांसफर कर देती है। अब जेक सुली सबसे विकसित नावी है, उसका शरीर नावी जाति का है और आत्मा मनुष्य की है। अब Avatar the way of water की कहानी उसके बाद से चालू हो रही है। और यार सच बताऊं तो ट्रेलर देखकर कुछ भी समझ नहीं आ रहा, हम सिर्फ उसकी खूबसूरती में खो जा रहे हैं। ये ट्रेलर इतना खूबसूरत है। अब जेक सुली और नेत्री के पांच बच्चे होंगे, जो कि तीन तो ट्रेलर में ही समझ में आ रहे हैं। नेत्यम उसका बड़ा बेटा, लोआक उससे छोटा और तुक तीरे या तुक उसकी तीसरी बेटी। अब जेक सुली की बेटी खास है, उसे समुद्र की धड़कन सुनाई दे रही है, क्योंकि पेंडोरा ग्रह James Cameron के द्वारा बनाया एक ऐसा ग्रह है जहाँ के जीव जंतु, पेड़ पौधे, जमीन, आसमान और समुद्र धड़कता है, नावियों से कनेक्ट करता है, उन्हें सिखाता है, उन्हें आगे बढ़ाता है, उन्हें विकसित करता है, उन्हें उनके देवी देवताओं और पूर्वजों से जोड़ता है। इसके बाद हम लोग कुछ नए नावी जातियों को देखते हैं जिनका रंग दूसरे नावी जातियों से अलग है, शायद इसलिए कि वो समुद्र के करीब रहते हों। और ये नावी सरदार जेक सुली को कहता है कि हम तुम्हारी जंग खुद तक नहीं आने देंगे। इससे ये पता चल जाता है कि अवतार वन की जंग अभी तक खत्म नहीं हुई है, क्योंकि इंसान की प्रकृति ऐसी है कि वो न जीता है न जीने देता है, वो सिर्फ बर्बाद करता है। अपने मतलब के लिए वो करोड़ों जीव जंतुओं को मौत के घाट उतार सकता है। लेकिन Avatar the way of water में हम लोग जेक सुली और उसके परिवार के साथ सारे पेंडोरा ग्रह के नावियों को एकजुट करने के रूहानी सफर को देखेंगे एक बड़ी जंग के लिए। लेकिन आज भी नावी जाति जेक सुली और उनके बच्चों को बदजात समझती है, क्योंकि जेक सुली की आत्मा इंसान की है और उसका नावी शरीर लैब में बनाया गया है। अब मूवी में ये देखने में मजा आएगा कि जेक सुली कैसे पेंडोरा के सारे नावियों को एकजुट करेगा, क्योंकि ये मूवी की स्टोरी कई पार्ट्स में आएगी। avatar 2 के बाद थ्री, फोर, फाइव भी आएगी। अब आते हैं इसके वीएफएक्स और सीजीआई पे। तो अब तक इस दुनिया में इससे बेहतर कोई वीएफएक्स कर नहीं सकता। तुम ये समझ सकते हो कि ये वीएफएक्स की हद है। मूवी के डायरेक्टर James Cameron और avatar 2 की पूरी टीम ने अंडर वाटर सीन्स को उस लेवल पे कैप्चर करने के लिए डेढ़ साल का समय लगाकर एक अलग मोशन कैप्चर सिस्टम विकसित किया, तब जाके ये मूवी शूट होना चालू हुई, क्योंकि James Cameron ऑडियंस को उस लेवल की सिनेमा दिखाना चाहते हैं कि जो आज तक किसी ने देखा ना हो। उसने अपने अड़सठ साल के मूवी मेकिंग एक्सपीरियंस को avatar 2 और आने वाली मूवीज में डाला है और वो avatar 2 के ट्रेलर में दिख रहा है। मूवी का रन टाइम तीन घंटे दस मिनट का होगा और ऐसे रूमर्स आ रहे थे कि इस मूवी को थ्री डी हॉल में बिना थ्री डी ग्लासेस के देखना संभव होगा, लेकिन James Cameron ने इस बात से साफ मना कर दिया कि अभी तक ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं बनी है। ये अब तक की सबसे महंगी मूवी है, इसका वीएफएक्स सीजीआई अब तक का सबसे बेस्ट सीजीआई है। ये मूवी मेकिंग की एक अलग पद्धति है और आने वाले सालों में इस सिनेमा को शायद सिनेमा स्कूल में पढ़ाया जाए, ये उस लेवल का सिनेमा है।
आसमां को छू लूं, तितली बन उड़ूं या हेलीकॉप्टर।